Welcome to education jet. Education jet channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का टॉपिक हमारा है विटामिन, जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे एक दो क्वेश्चन जरूर आते हैं, तो हम लोग देखते हैं। तो एक क्वेश्चन के फॉर्म में देखते हैं, किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है। हमारे पास चार ऑप्शन दिए हैं, vitamin K, vitamin B, vitamin D, vitamin A. जो इसका राइट आंसर होगा विटामिन के। विटामिन के की कमी से जो है खून का थक्का नहीं जम पाता है। अब हम लोग सभी विटामिन को एक साथ देख लेते हैं। विटामिन ए, विटामिन ए जो है इसको हम क्या बोलते हैं, रासायनिक नाम इसका है रेटिनॉल। कमी से होने वाला रोग, मेन रोग जो इसका होता है रतौंधी होता है और संक्रमणों का खतरा भी हो सकता है। ठीक है, तो मेन इसका रतौंधी आप याद रखेंगे। किसमें किसमें मिलता है? दूध में, अंडा में, पनीर में, हरी साग सब्जियों में और मछली के यकृत तेल में मिलता है। ठीक, अब हम लोग देख लेते हैं विटामिन बी वन, जिसको क्या बोलते हैं, थायमिन बोलते हैं। इससे जो होता है बेरी बेरी रोग होता है। तो जनरली पूछता है विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है, तो हम बोलेंगे बेरी बेरी रोग होता है। किसमें किसमें मिलता है? मूंगफली में मिलता है, तिल में, सूखी मिर्ची में, ठीक है, बिना धुली दाल में भी मिलता है और यकृत अंडा और सब्जियों में मिलता है। तो ये होता है हमारा विटामिन बी वन। इसके बाद हम लोग देखते हैं विटामिन बी टू, जिसको बोलते हैं राइबोफ्लेविन। त्वचा का फटना इसका, इसकी कमी से जो होता है आंखों का लाल होना, जीवा का फटना होता है। तो किसमें किसमें ये मिलता है? बेसिकली ये मिलता है खमीर में, कलेजी में, मांस, हरी सब्जियों में, दूध में मिलता है। ठीक है, तो मेन जो है हमारे, ये हमारे विटामिन ये हो गया। इसके बाद जो इसमें इंपॉर्टेंट है बी सेवन है, इसमें इंपॉर्टेंट है, जिसको क्या बोलते हैं, बायोटिन। बायोटिन से क्या होता है? बायोटिन की कमी से लकवा, शरीर में दर्द, बालों का गिरना। इसलिए बायोटिन युक्त जो है क्या करते हैं, बायोटिन को एक्स्ट्रा हम लोग शरीर में लेते हैं, जिससे बालों की किसमें मिलता है ये बेसिकली मांस, अंडा, यकृत और दूध। दूध ऐसा स्रोत है जिसमें सभी विटामिन लगभग मिल जाते हैं। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं फॉलिक अम्ल, जिसको बी नाइन को बोलते हैं फॉलिक अम्ल। तो ये क्या होता है, इनीमिया और पेचिश रोग इससे हो जाता है। तो इसे किस, तो दाल, यकृत सब्जियां और अंडा और सेब में मिलता है। और दाल में ये भी याद रखें आप कि दाल में जो है बहुत ज़्यादा प्रोटीन भी मिलता है दाल में। ठीक, अब जो है उसके बाद हम देखते हैं विटामिन सी, जो मेन मेन इंपॉर्टेंट है वो करता हूँ, आप तो बाकी आप लोग देख सकते हैं। एस्कॉर्बिक एसिड जो एग्जाम में आए हुए हैं उन्हीं को मैं मेन फोकस कर रहा हूँ। इस पे क्या, इसकी कमी से होता है स्कर्वी रोग, मसूड़ों का फूलना। किसमें मिलता है? बेसिकली ये मिलता है सिट्रस फूड में, यानी खट्टी जो फूड होते हैं जिसमें रस निकलता है, जैसे नींबू हो गया, संतरा हो गया, नारंगी हो गया, टमाटर हो गया, खट्टे पदार्थ, इसमें क्या होता है, ये मिलता है, विटामिन सी मिलता है। विटामिन डी, इसका रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल, ठीक है। इसकी कमी से बच्चों में जो होता है रिकेट्स रोग हो जाता है, ठीक है। और बड़ों में जो होता है ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है, वयस्क में हो जाता है, ठीक है। हड्डी से रिलेटेड रोग होता है इसमें। मछली, यकृत के तेल, दूध और अंडे में भी ये मिलता है। अब विटामिन ई, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको बोलते हैं टोकोफेरॉल। जनन शक्ति कम हो जाती है इससे, विटामिन ई की कमी से जनन शक्ति कम हो जाती है। तो किसमें मिलता है? पत्ती वाली सब्जियां, दूध, मक्खन, अंकुरित गेहूं, वनस्पति तेल आदि में मिलता है। अब हम विटामिन के की बात करते हैं, ठीक है। फिलोक्विनोन, इसमें क्या होता है? रक्त का थक्का बनना बंद हो जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये किसमें किसमें मिलता है? टमाटर, हरी सब्जियां, आंतों में भी होती है। तो ये चीज़ होता है। कुछ इंपॉर्टेंट और फैक्ट बता देता हूँ। जो विटामिन सी और विटामिन बी होते हैं ये जल में जो होते हैं घुलनशील होते हैं, जल में घुलनशील होते हैं। तो घुलनशील होते हैं यानी ये मूत्र के रास्ते जो है हमारे शरीर से निकल जाते हैं, ये हमारे यकृत या किसी भी अंग में इकट्ठा नहीं होते। तो इसलिए जनरली हम क्या करते हैं, डेली मौसमी का जूस या ये पी, इस तरीके से पिया जाता है जिससे इनकी पूर्ति हो सके, ठीक है। तो ये चीज़ हमारा इन्फॉर्मेशन तो था, बहुत इंपॉर्टेंट है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मैं इसी तरीके से आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आता रहूँ।